इनका बात करने है अब आज भी आप लोग मोर्किश्वा में आया था मेरा मेसेज बहुत क्लियर है हमने अभी हिस्टोरिक अग्रीमेंट साइन किया है बिट्वीन गवर्मेंट अब इंडिया स्टेट गवर्मेंट एन हमारे ओगनाईजेशन अब हमें कैबिनेट में भी रहे के हमारा बात उठाना है जो हमने इलेक्शन के पहले और इलेक्शन के समय उठाया हमें पब्लिक ने चुना है इसके लिए नहीं चुना है कि हम लोग जीतने के बाद हम लोग चुप बैट जाएगा तो कैबिनेट में भी वही आवाज उठेगा कैबिनेट के बाहर भी यही आवाज उठेगा वो मैं उठाऊंगा और दिल्ली में भी जो जाएगा वो वही आवाज उठाएगा जिससे हमारा अकॉर्ड का इंप्लिमेंटेशन हो मैं बहुत वाकिफ हूँ कि पिछले सरकार में IPFT जीतने के बाद दोनों मंत्री चुप हो गए थे उन्होंने बात नहीं उठाया लेकिन मैं शामत चरंत्री उप्रा नागेंद्र जमतिया के बारे सोचता हूँ कि उलोग पाउर में भी आके उन्होंने बहुत चीज हमारे